कोरोना के नए वेरियंट को देखते हुए जिले का पूरा स्वास महकमा सतर्क है जिसके संबंद में सिमरक्टर सुधाकर पांजे ने बताया कि विदेश्यो में कोरोना का नए वेरियंट एक्टिव हुआ है इसे वैग्यानिकों ने वेरियंट ओफ करशन कहा है इसको लेकर शासन द्वारा शासन देश जारी किया गया है कि बाहर से आने वाले सभी लोगों का टेस्टिंग किया जाए और उनका RT-PCR जाज कराई जाए और उनने बताये कि शासन देश जारी होने के बाद रेलवे स्टेशन एयरपोर्ट पर स्वास्तिभाग की टीम लगाए गई है उनने कहा कि एयरपोर्ट पर करीब 30-35 लोग रोजाना आते हैं जो जनपत के अलावा वेविन अने जिलों से आ रहे हैं उन सभी का अच्छी तरह से जाज किया जा रहा है अभी कोई भी वेक्ति पॉजिटिव नहीं पाया गया है इस संबन्द में गुरेगपूर्ट नियोस से बात करते हुए स्यमोर डॉक्टर सुधाकर पांडेनी कहा अभी देशों में नया वेरियंट करोना का नया वेरियंट डिटेक्ट हुआ है इसको अभी देशों ने वेरियंट आप कंसर्ण कहा है कि इसको ध्यान देनी की ज़गरत है तो मिस के सिलसले में हमारे सरकार ने सासना देशारी किया हुआ है कि बाहर से आने वाले बिलेज से आने वारे सबी लोगों को ट्रैकिंग किया जाए और उनके पास अगर आटेपीसिया जाच नहीं है तो उनको जाच कराई जाए और आटेपीसिया जाच के बात उनकी जिन बिहार है जो हमारे जनपत के अलावा विभन ने हमारे बगल के सभी जनपतों से आ रहे हैं बिहार के लोग आज दर्टे हैं और फिर चले जाते हैं तो सबकी हम ट्रैकिंग कर रहे हैं सबकी जाचे कर रहे हैं पिछले कई दो तीन हपते से और दो दिन से सगन जाचे कर रहे ह कोई भी पाजिटिव नहीं आ रहा है और सब की ज्यादा त्रेंटीजन भी जाचे हो रही है अभी दोड दिन पहले नेपाल की तरब से के सिधात नगर कराने वाल अवेक्ति आया हुआ था जो तकलीफ में हमारे जिलाश्पदाल में आया था उसकी जाच हुई तो एंटीजन पास्टिव आया था उसको सिधात नगर के सेमों को सुझित कर दिया गया है वो उसकी आटीपीचियार और जिनों से प्रिश्टिश को जाच कर रहेंगे